जय माता की सभी संगत को। आज बात करेंगे माँ काली सहस्त्रनाम के लिए। देखिए, जो साधक नवरात्रि में माँ कालिका की सेवा कर रहे हैं, वैसे तो नवरात्रि में माँ दुर्गा के नवरूपों की पूजा होती है, परंतु कुछ भगत, कुछ साधक ऐसे होते हैं जो अपनी एक ही शक्ति की आराधना साधना करते हैं, जैसे माँ काली की। अब आप इसे चाहे माँ काली का सहस्त्रनाम कहो, चाहे काली सहस्त्रनाम कहो, माँ कालिका के एक हज़ार नामों का जो वर्णन होता है इस सहस्त्रनाम पाठ में किया जाता है। वैसे तो इसके किस प्रकार से ये करना चाहिए, क्या लाभ है, एक वीडियो आपको चैनल पर मिल भी जाएगा, माँ काली सहस्त्रनाम कैसे कर, करना चाहिए, कैसे सिद्ध किया जाता है। तो देखिए, नवरात्रि में आम जन किस तरह से इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। माँ काली सहस्त्रनाम का पाठ करना है आपको और किस प्रकार से रक्षा सूत्र आप अपने लिए बना सकते हो। देखिए, चौकी पर जैसे आपने माँ कालिका की लाल चौकी बिछा करके प्रतिमा तो स्थापित सभी ने करी होगी चौकी के लिए। हमने जैसे माँ दुर्गा की करी है, वैसे तो दरबार में विराजित रहती हैं माँ दुर्गा, परंतु दुर्गा माँ के नवरूपों का पूजन जो है नवरात्रि के समय में होता है। तो माँ काली का सहस्त्र नाम का पाठ क्यों करना चाहिए? जिन लोगों को भय रहता है कि कोई शत्रु हमारा बुरा कर दे या फिर किसी शमशानी शक्ति से हमारे ऊपर जो है घायल छोड़ी गई है या फिर हमारे लिए बुरा किया गया है या कोई शक्ति हमें बर्बाद करने के लिए, हमें मारने के लिए प्रयोग करी गई है, तो उसको किस प्रकार से हटा सकते हो। देखिए, इसमें क्या रहता है, शमशान काली का माँ जो मरघट वाली होती है उनका एक भोग प्रसाद रहता है, वो देने के बाद आप सहस्त्र नाम का पाठ करिए। रोजाना अगर आप नित्य प्रति सहस्त्र नाम का पाठ करते हो तो भय आपसे बहुत दूर रहता है और धीरे धीरे आपके घर में धन धान्य की वृद्धि होने लग जाती है। तो इस सहस्त्र नाम का पाठ करके किस प्रकार से आप अपने लिए, जिनको भय ज़्यादा सताता है, जिनको व्याधि भूत प्रेत लगे होते हैं या फिर जिनको बहुत ही ज़्यादा रोग सता रहे हैं, माँ कालिका के नाम की 21 दिन की आप जोत जलाइए घर में, तेल की जोत रहेगी और लाल जो है वस्त्र आप एक पाटे पर बिछाइए और माँ की प्रतिमा स्थापित करिए और उसके बाद आप केवल माँ काली सहस्त्रनाम का पाठ करिएगा। तो इसमें जो माँ के नाम होते हैं, एक काला रेशम का धागा ले लेना आपने और सात बारी सात बार सहस्त्र नाम का पाठ करके, जैसे एक बार आपने पूरे सहस्त्र नाम का पाठ किया, एक गांठ लगाई और उसमें फूंक मार दी, इस प्रकार से आप गांठ लगाते जाइए। सात बार सहस्त्र नाम का पाठ करके सात गांठ आप काले धागे में बांधिए और उसके बाद उसको चाहे गले में धारण करिए, चाहे अपनी बाजू में धारण करिए। श्रद्धा से जो इस पाठ का पठन करके धागे में गांठ लगा करके पहनता, ये रक्षा सूत्र आपकी हर तरह के रोग दोष, भूत प्रेत पिशाच सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियों से रक्षा करता है और आपके भाग्य का उदय भी होता है। तो काली सहस्त्रनाम क्या है? शमशान कालिका, काली भद्रकालिनी कपालिनी, गुह्या काली महाकाली कुरुकुला विरोधिनी, कालिका कालरात्रिश्च महाकालनितंबिनी, काल भैरव भार्या च कुलवरम प्रकाशिनी। ये जो सहस्त्र नाम है माता के सहस्त्र नामों का इसमें वर्णन किया गया है। आप इनका पाठ नित्य करिए, जिनके पास मंत्र नहीं है, जिनके पास कोई गुरु नहीं है। तो माता कालरात्रि का जो नवरात्रा है, सातवां नवरात्रा, उस दिन आप इसका पाठ कर सकते हैं। सुबह नहा धो करके, लाल वस्त्र धारण करके, माता रानी को गुड़ का भोग लगा करके आप जब भी आपके पास समय हो, या तो रात्रि के समय आप रात्रि ग्यारह बजे से इसको शुरू करके मध्य रात्रि का समय बीच में ले करके इस रक्षा सूत्र को बना सकते हो और अपने गले में धारण कर सकते हो। अगर आपके परिवार में कोई रोगी व्यक्ति है तो उसके लिए भी आप इसको धारण करवा सकते हो। और माँ काली सहस्त्रनाम का जो आपने पाठ किया है, सामने जल का लोटा रखिए, उस जल को आप रोगी व्यक्ति को भी पिला सकते हो जिनको भूत बाधा सता रही है। इस प्रकार से ये छोटे छोटे से उपयोग जो होते हैं, प्रयोग जो होते हैं हमारे जीवन में जो समस्याएं चल रही होती हैं उनके निवारण के लिए, परंतु इसमें समय लगता है। लोग ये सोचते हैं कि आज हमने धागा बनाया और आज ही हमारे रोग खत्म हो जाए। आप इसको धारण करिए, महीना सवा महीना दो तीन महीने के बाद आप अपने जीवन में चमत्कार खुद देखोगे, यानी कि ये रक्षा सूत्र होता है। तो आप सभी लोग माता रानी की सेवा करते रहिए, माँ की कृपा आपको मिलती रहेगी। और माँ काली का जो शमशान काली है, अगर आपको लगता है कि आपके घर में किसी ने किया कराया कर दिया तो उनका भोग आदि दे करके आप सहस्त्र नाम का पाठ पठन पाठन करते रहिए। अगर आपके पास गुरु हैं तो अपने गुरु मंत्र का जाप इन नवरात्रि में करते रहिए। वैसे नवरात्रि सोलह दिनों की होती है। देखिए चतुर्दशी तक आप मंत्र जाप कर सकते हो, ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए, भूमि शयन करते हुए। वैसे तो आम लोग अष्टमी के दिन ही पारण कर देते हैं अपने व्रत का, भोग प्रसाद लगा करके। किसी के यहाँ नवमी मनाई जाती है, परंतु वैसे ये सोलह दिन की रहती है नवरात्रि। चतुर्दशी के दिन अपने व्रत का पारण कर लेना चाहिए। जिनको मंत्र जाप इत्यादि करने हैं वो कम से कम सोलह दिन के व्रत धारण कर सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए सभी को जय माता की।